हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। Assam Super TET 2023-24 के लिए हम लोग Current Affairs discuss कर रहे हैं और इस वीडियो के अंदर हम लोग 1 से लेकर 10 फरवरी 2023 का इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का PDF आप सभी को telegram ग्रुप में मिल जाएगा। सबसे पहले सुपर टेट का दो क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन आया था, from which year Right to Education Act RTE Act came into effect. RTE Act जो इफेक्ट में कब आया था? 2010 में, 1 अप्रैल 2010 में। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन था, India's first engineless train is now ready. इसका नाम बताना था, इंडिया का सबसे पहला इंजनलेस ट्रेन का नाम क्या है? ट्रेन 18। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4। आइए आज का Current Affairs को डिस्कस करते हैं। According to economic survey 2022-23, what is the estimated economic growth rate of India in the year 2023-24? 2023-24 का इंडिया का इकोनॉमिक ग्रोथ कितना है? 6.5%। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 2023-24 के लिए कितना है? 6.5। 2022 और 23 के लिए कितना था? 7% था। इकोनॉमिक सर्वे जो है प्रिपेयर कौन करता है? Chief economic adviser. At present में चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है? अनंत नागेश्वरन। और एट प्रेजेंट में फाइनेंस मिनिस्ट्री किसके पास है? निर्मला सीतारमन के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which has been announced as the chief minister of Jagan Mohan Reddy to be new capital of Andhra Pradesh. यानी आंध्र प्रदेश का नया कैपिटल जो है वहाँ का सीएम जगन मोहन रेड्डी के द्वारा किसको अनाउंस किया गया है? विशाखापट्टनम। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी आंध्र प्रदेश का कैपिटल अब जो है विशाखापट्टनम हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first Indian women fighter pilot to fly fighter aircraft in Bir Guardian exercise held in Japan. Japan के अंदर वीर गार्जियन एक्सरसाइज हुआ था। आप सभी को बताना है सबसे पहला इंडियन वुमेन जो फाइटर को उड़ाई थी उनका नाम क्या है? अवनी चतुर्वेदी। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which priority have been set up under concept of Saptarishi under the budget 2023-24। 2023-24 budget के अंदर कॉन्सेप्ट एक लाया गया था सप्तऋषि, इसके अंदर से कौन-कौन शामिल है? इंक्लूसिव, इंक्लूसिव डेवलपमेंट शामिल है, ग्रीन ग्रोथ भी शामिल है, यूथ पावर भी शामिल है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सप्त, सप्तऋषि के अंदर, अ, सात चीज़ शामिल था। Inclusive development, reaching, uh, the last mile, youth power, financial sector, green growth, unleashing the potential, infrastructure and investment. Budget 2023-24 का इंपॉर्टेंट चीज़ आप सभी को याद रखना है। जैसे कि ये अमृतकाल का सबसे पहला बजट था, इसके अंदर 7 प्रायोरिटी रखा गया था जिसको सप्तऋषि कहा गया, कहा गया है। और इसके अंदर mission to eliminate sickle cell anaemia रखा गया, दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टी सेवन तक एनीमिया को ख़त्म करने का टारगेट रखा गया। इसके अंदर आप सभी को एक और पॉइंट याद रखना है, नेट जीरो कार्बन इमिशन का भी टारगेट रखा गया, 2070, 2070 इसका टारगेट ईयर रखा गया। और इसके अंदर बजट 2023-24 के हिसाब से जो जीडीपी रहने वाला है 2022-23 के लिए वो कितना परसेंट रहने वाला है? 7% रहने वाला है। और तेईस, तेईस चौबीस के लिए कितना परसेंट रहने वाला है? 6.5%। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, under the budget 2023-24 how much income has been announce to be tax free in the personal income tax system. तो कितना टैक्स फ्री रहेगा? 3 लाख। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे, अ, जो बजट 2023-24 के हिसाब से जो पर्सनल इनकम टैक्स का जो स्लैब है यहाँ पे दिया है, आप सब लोग PDF से आसानी से पढ़ सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Haifa port has been acquired by Adani group. हाल ही में हाइफा पोर्ट के को अडानी ग्रुप के द्वारा एक्वायर कर लिया गया। आप सभी को बताना है हाइफा पोर्ट कहाँ पे, इसराइल कंट्री के अंदर। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, UNESCO has listed which country city of Odesa as world heritage site in danger. उस सिटी का नाम बताना है, उस सिटी का तो नाम है ओडेसा, वो कहाँ पे है, यूक्रेन में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यूक्रेन बहुत न्यूज में था पिछला साल, आप सभी को याद रखना है। यूक्रेन का कैपिटल जो है कीव है और यहाँ का जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, where has the centre of excellence has been announced to make India a global hub of for millet. तो आप सभी को बताना है सेंटर फॉर एक्सलेंस जो है कहाँ पे इसका अनाउंसमेंट किया गया, जो कि हब बनेगा मिलेट का, ये हैदराबाद में अनाउंसमेंट किया गया इसको एक्सलेंस सेंटर बनाने के लिए। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has been announced to confer life time achievement honour 2023। 2023 का लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर किसको मिला, उनका नाम है डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, when was world wetland day. World wetland day 2 फरवरी को मनाया जाता है। ये सबसे पहले शुरुआत कब हुआ था, ये शुरू हुआ था 1997 में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस बार का वेटलैंड का थीम याद रखना है, वेटलैंड, वेटलैंड डे का वेटलैंड रिस्टोरेशन इस बार का वर्ल्ड वेटलैंड डे का थीम था। और इंडिया में टोटल रामसर साइट्स कितना है, 75 है। सबसे मैक्सिमम रामसर साइट कहाँ पे, तमिलनाडु स्टेट के अंदर। और सबसे पहला रामसर साइट का नाम क्या है, चिल्का लेक उड़ीसा के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the latest signatory nation to international solar alliance. International solar alliance का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है। इसका लेटेस्ट मेंबर कौन बना, उसका नाम है रिपब्लिक ऑफ द कॉन्गो। तो सही आंसर होगा option number A. Next question है, recently who has announced to operate India's first hydrogen train Vande metro by December 2023। उस उनका नाम है, बताना है, उनका नाम है अश्विनी वैष्णव। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और ये मिनिस्ट्री इनके पास ही है, रेलवे रेलवे मिनिस्ट्री। और सबसे पहला हाइड्रोजन ट्रेन जो चला था वो जर्मनी कंट्री के अंदर चला था। और एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर कहाँ चला था, चाइना के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the operation Sadbhavana been organised by Indian army. Operation Sadbhavana जो है कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया था, इसको किया गया था लद्दाख के अंदर। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लद्दाख एक यूटी है। ये कब बना था, 2019 के अंदर बना था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was made the chief guest on the occasion of foundation day of supreme court which was celebrated for the first time recently. और सुप्रीम कोर्ट का सबसे पहला फाउंडेशन डे हाल ही में मनाया गया। आप सभी को बताना है इसके अंदर चीफ गेस्ट कौन थे, उनका नाम है सुंदरेश मेनन। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है सिंगापुर का चीफ जस्टिस थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, when world cancer day is celebrated. World cancer day कब मनाया जाता है, 4 फरवरी को। तो सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, which has been declared as the first biodiversity heritage site of Ladakh. Ladakh का सबसे पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट किसको डिक्लेयर किया गया, उसका नाम है तसो लेक। तो सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, Recently former president of Pakistan Pervez Musharraf pass away, which campaign was launch by Indian army against him? इनके खिलाफ कौन सा कैंपेन लॉन्च किया गया था? ऑपरेशन विजय लॉन्च किया गया था इंडिया के द्वारा। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is only Indian musician to win 3 Grammy award? 3 बार ग्रैमी पाने वाला सबसे पहला इंडियन म्यूजिशियन का नाम क्या है? उनका नाम है रिकी केस। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सबसे पहला पर्सन जिनको ग्रैमी अवार्ड मिला था उनका नाम है पंडित रविशंकर। ग्रैमी अवार्ड जो है म्यूजिक, म्यूजिक से रिलेटेड यानी म्यूजिक का अवार्ड है। ये जो है ऑस्कर अवार्ड का इक्विवेलेंट है। इस बार 65 ग्रैमी अवार्ड मिला। ये मिलता कहाँ पे? लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया यूएसए के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which team is the winner of national ice hockey championship 2023? 2023 का आइस हॉकी चैंपियन कौन बना? आईटीबीपी। तो सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, which university will be given the status of world first living heritage university by UNESCO? UNESCO को द्वारा वर्ल्ड का सबसे पहला लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी किसको मिला दर्जा? उस यूनिवर्सिटी का नाम बताना है, उसका नाम है विश्व भारती यूनिवर्सिटी। विश्व भारती यूनिवर्सिटी को अब सबसे पहला वर्ल्ड का, अ, फर्स्ट लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला यूनेस्को के द्वारा। ये यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? कोलकाता के अंदर। और इंडिया में टोटल वर्ल्ड हेरिटेज साइट कितना है? 40 है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Food and Agriculture Organisation corporate statistical database which country is the largest producer of milk? सबसे ज़्यादा मिल्क कौन सा कंट्री के अंदर होता है? इंडिया के अंदर। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has announce the launch of artificial intelligence based Bard chatbot? Bard जो है किसके द्वारा लॉन्च किया है? गूगल के द्वारा। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा क्या लॉन्च किया गया? चैट जीपीटी। और चाइना के अंदर एक चलता है, अ, जो चैटबॉट, उसका नाम है एर्नी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which payment app has announce the launch of international UPI payment service for the first time in India? International UPI payment जो है सबसे पहला इंडिया का जो आप सभी को बताना है पेमेंट ऐप बना, उसका नाम बताना है, उसका नाम है फोनपे। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which operation has been started by India to help earthquake effect Turkey? Turkey और सीरिया के अंदर अर्थक्वेक को, अ, जो है, अ, मदद करने के लिए इंडिया के द्वारा एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया था। उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन दोस्त। तो सही आंसर हो जाएगा option number A. Operation Ganga जो है एक इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया था। यूक्रेन कंट्री के अंदर जो इंडियन सिटीजन फंसे थे उनको लाने के लिए लॉन्च किया गया था। ऑपरेशन देवा शक्ति लॉन्च किया गया था अफगानिस्तान कंट्री के लिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, where has India's first glass igloo restaurant has been launch? India का सबसे पहला ग्लास इग्लो रेस्टोरेंट कहाँ पे लॉन्च किया गया? जम्मू एंड कश्मीर में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is safer internet day? Safer internet day कब मनाया जाता है? 7 फरवरी को। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस वीडियो में हम लोग इतना डिस्कस करेंगे, बाकी क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का PDF आप सभी को telegram ग्रुप में मिलेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.